हे गाइस, तो अगर आप कोई भी सैमसंग का smartphone इस्तेमाल करते हो एंड कई सारी चीज़ों के लिए VPN का इस्तेमाल करना पड़ता है, जैसे कि अगर मुझे कैपकट एप्लीकेशन को चलाना हो तो इसके लिए मुझे तो सबसे पहले VPN को इंस्टॉल करना पड़ता है, तभी कैपकट प्रॉपरली काम करता है। और VPN में पता है प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप कोई भी फ्री VPN का इस्तेमाल करोगे एंड जैसे आप फर्स्ट टाइम VPN को ओपन करोगे आपको उस टाइम पे काफ़ी सारे एड्स देखने को मिलेगा। जैसे ही आप VPN को कनेक्ट कर दोगे उस टाइम पे भी कुछ कुछ एप्लीकेशंस के अंदर एड्स देखने को मिलेगा। और मान लो अगर आपका काम हो गया सक्सेसफुली एंड आपको VPN को वापस से डीएक्टिवेट करना है, उस टाइम पे भी आप जैसे VPN को ओपन करोगे उस टाइम पे भी आपको कई बार एड्स देखने को मिलेगा। तो एक बहुत ही सिंपल सा हैक है जिसके लिए VPN को कनेक्ट करने के लिए आपको VPN एप्लीकेशन को ओपन नहीं करना पड़ेगा, ना ही VPN को डिस्कनेक्ट करने के लिए फिर से ओपन करना पड़ेगा। हाँ, तो सबसे पहले तो आपको इस कंट्रोल सेंटर को ओपन करना है, देन इस पेन टूल को क्लिक करना है, देन यहाँ पे आपको एडिट वाले सेक्शन के ऊपर टैप करना है। यहाँ पे जो फुल एडिट का ऑप्शन है यहाँ पे, देन नीचे की तरफ आपको काफी सारे अवेलेबल बटन्स देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आपको फाइंड करना है टॉगल VPN करके। सिंपली इसे ड्रैग करके ऊपर की तरफ आपको ड्रॉप कर देना है जहां पर भी आप इसे रखना चाहते हो, देन डन। फिर आपको यहाँ से बैक कर देना है। अभी आप देख सकते हो मेरे फ़ोन में VPN कनेक्ट नहीं है, बट जैसे मैं कंट्रोल सेंटर को ओपन करता हूँ यहाँ पे ये जो VPN का लोगो है या फिर आइकन है ये आ चुका है। सिंपली इसके ऊपर आपको टैप करना है कनेक्ट करने के लिए और आप देख सकते हो VPN का यहाँ पे सिंबल आ चुका है, यानी कि VPN सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। मैंने कोई भी एप्लीकेशन को अभी ओपन नहीं किया हूँ। सेम उसी तरह से इसे डिस्कनेक्ट करने के लिए वापस से कंट्रोल सेंटर को नीचे की तरफ लाके इसके ऊपर आप जैसे ही टैप कर दोगे VPN डिस्कनेक्ट हो जाएगा। बाकी ये सिंपल सा हैक आपको कैसा लगा comment करके जरूर बताइए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.